इथर्स वीडियो सीरीज के अंदर हमने इथर्स के रिगार्डिंग लिग स्पेशल वीडियो विलियमसन सिंथेज रियक्षन जो कॉम्पूटिटिव एग्जामेनेशन को कवर करता है बनाया था और आज एक और स्पेशल वीडियो जो की कॉम्पूटिटिव नीट और जेई एग्जाम को कवर करता है आज इसके बारे में कुछ बात करेंग हमारी एथर की एक में रियक्शन है एक्शन ऑफ हेलोजन एस्टेड अन एथर ये रियक्शन हेलोजन एस्टेड, हC-L, HBR, में भी जनरली हेक्स भी लिख सकते हैं या हम जनरली हC-L का यहां पर यूज़ करते हैं हम इस रियक्शन के बारे में डिटेल में समझना है कॉम्पिटिटिव के क्वेश्चन को सौल करना है और कोशिश यही करनी है कि हमारा आंसर पूरी तरह से परफेक्ट रहे कहें भी किसी तरह की गलती दा हो तो यह सीखते हैं सबसे पहली बात यह रियक्शन दो कंडिशन में पहली कंडिशन है Limited amount of halogen acid, HCl और एक है excess amount of HCl पहले Limited की बात करते हैं Limited के अंदर भी दो कंडिशन है in presence of non-polar solvent और no solvent इनकी presence में non-polar और no solvent suppose आपको इस तरीके से एक इथर दिया गया और कहा गया limited amount of HCL है आपको product predict कर रहा है तो कुछ बातों को शुरू से ही ध्यान में रखेंगे तो गलती हरकिस नहीं होगी perfect answer तक आप पहुँच पाएंगे सबसे पहली बात आप इन हैं रखें non-polar और no solvent ये एसेंट टू मेकेनिजम को फैलो करता है यानि सिंगल स्ट्रेप रियेक्शन है वॉल्डन इंवर्जन होगा और कार्बो काटायन रियरेंजमेंट नहीं होगा जो जो मैं बोलूँगा लिखते जाईएगा तभी आपके नोट्स बनेंगे तभी परफॉर्म करेंगे अगर आप सिर्फ सुनके टाल देंगे तो ये वीडियो तो जब तक यूट्यूब है तभ तक यहाँ वीडियोबल है लेकिन बेस्ट यही होगा कि नोट करते जाईएगा एसेन टू वॉल्डन इनवर्जन होगा कार्बो काटायन नहीं बनेंगे कार्बो काटायन रियरेंजमेंट नहीं होगा और इस रियक्शन के अंदर हैलोजन हैलोजन गोज विद स्मॉलर अलकायल ग्रूप इस बात को याद रखेंगे हैलोजन गोज विद स्मॉलर अलकायल ग्रूप इतना आपने याद रखना है यानि यहाँ से हैलोजन मिथाईल इथाईल स्मॉलर ग्रूप यह है हैलोजन गोज विद smaller alkyl group hydrogen with bigger part और इस तरीके से आप अपने product को बता सकते हैं product का prediction इस तरह से यहां पर हो पाएगा ऐसे आपको इस reaction को करना होगा halogen goes with smaller alkyl group भूले का नहीं CL negative, CH3, OCH2, CH3 और यहां attacking agent, living group इस तरह से बहर निकाल के आप एक स्ट्रेक्ट में इस reaction को करना सीख सकते हैं या फिर proton के attack से भी इसके mechanism को understand किया जा सकता है competitive की यही खास बात है कि return mechanism नहीं देना तो इसकी को जुरूद भी नहीं है बस इतना ध्यान रखना है कि किस तरह की चीजें आपको यहां भी गई है ऐसे ही अगर आपके पास इस तरह से कोई compound होता यह दिया जाता कहते HCL limited बताएं क्या बनेगा so again we can understand क्योंकि no solving तो halogen goes with smaller alkyl group और इस तरीके से हम यहां अपने product को predict करेंगे यह अपने product को बनाएंगे यानि इस reaction के दुरान smaller group जाएगा least stable carbocatine जाएगा carbocatine एक्चल में नहीं बनते याद करने का method है कि जो भी least stable है उसके according लिए अब ऐसे ही आप यह जान लेजी suppose यहां पर हमारे पास यह substance है और अब आप से कहते हैं बताएं HCL के साथ क्या बनेगा तो देखें हर जगे सारे रूल follow नहीं होते कहीं न कहीं कोई न कोई violate होता है उसका question कुछ करण होता है अब अगर मैं इसी बात को कहता हूँ कि halogen goes with smaller alkyl group तो halogen को इस group के साथ जाना चाहिए halogen must go with this smaller alkyl group लेकिन हम यहां देख रही है partial double bond present है और partial double bond की वज़े से यह bond यहां से नहीं तूटेगा जब यह bond यहां से नहीं तूटेगा तो यहां से split होगा chlorine carbon के साथ hydrogen oxygen के साथ और हमारे पास बनने वाले spaces यह रहेगी तो यहां पर हमारा room violet हो गया हमारा यह कहना कि halogen goes with smaller alkyl group violet हो गया क्योंकि यहां हम देख रहे हैं कि reaction के दुरान partial double bond आसारे से split नहीं होगा इतना हमें यहां पर learn पर नहीं होगा ऐसे ही अगर आपको यह ether दिया गया है और आप से फिर कहते हैं कि HCA एक एक reaction को बहुत गौर से नोट कीजेगा यह selected example है आपके पैस ध्यान रखेगा कि अगर आप यह कहते हैं halogen goes with smaller और आप इस bond को तोणने की कोशिश करते हैं तो resonance के वज़े से यह bond यहां पर नहीं तूटेगा यह reactant हम दे रहे हैं यहां पर कि resonance के वज़े से यह bond यहां से नहीं तूटेगा सिर्फ यहां से split होगा और इस तरह से हम कहेंगे halogen इधर और हमारे पास बनने वाला product कुछ ऐसे बनेगा यह हमारा product रहेगा तो अगर partial double bond नहीं आ रहा है तो halogen goes with smaller alkyl group learn कीजेगा याद कीजेगा लेकिन अगर partial double bond आ रहा है तो partial double bond नहीं तूटेगा remaining part के साथ halogen जाएगा इसे अपने language में जैसे आपको समझ में आए note कर दीजेगा अब अगरी reaction है second part polar solvent या echo solvent echo solution कुछ भी आप कह सकते हैं यानि आप से कहा जाता है CH3 CH2 OCH3 साथ में है HCL limited है लेकिन यहाँ echo solution है तो अगर आपके पास polar solvent है तो किन बातों का ध्यान रखना है पहली चीज SN1 reaction होगी SN1 reaction होगी तो यहाँ पर mixture बनेगा retention of configuration as well as inversion SN1, SN2 के videos already organic chemistry की playlist के अंदर present है अगर आप नहीं जानते तो वहाँ उनके बारे में देख सकते हैं और यहाँ पर कार्बो केटाइन भी बनते हैं और इस mixture को resinic mixture कहा जाता है तो इस reaction के दुरान resinic mixture बनेगा इसके दुरान नहीं बनेगा और यहाँ कार्बो केटाइन बनेंगे तो कार्बो केटाइन rearrangement भी होगा यहाँ के लिए याद रखीगा कि halogen goes with stable कार्बो केटाइन halogen stable कार्बो केटाइन के साथ जाएगा क्योंकि यहाँ कार्बो केटाइन बनते हैं तो reaction कार्बो केटाइन के according लिए ही होगी और Stable Carbocatine के साथ हैलोजन अब जान लीजी ये मिथाइल कार्बोकatine ये इथाइल दोनों में से Stable कौन है इथाइल तो हैलोजन गोज़ेट इथाइल और इस तबहें से दोनों रियेक्शन के प्रोड़क्ट बडल जाएंगे यहाँ रियेक्शन होई थी कुछ और बना था यहाँ होई थी कुछ और बना था कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन बच्चों के लिए मुश्किल तब ही तक है जब तक उन्होंने चीजों को नहीं पढ़ा लेकिन अगर आप चीजों को होगा इस बात को ध्यान रखेगा नाउ सपोर्स आप से कहा जाता है कि भाई आपके पास यह है यहाँ एक यह इथर है और हमें बताना है एक सी एल एक्वर्स लिमिटेड में क्या बनेगा तो कार्बो केटाइन देख लिजी यह विनायल और यह अलायल कार्बो केटाइन के पर वीडियो भी और गैनिक हमिस्ट्री प्लेलिस्ट के अंदर दिया गया है तो इंडॉन में से स्टेबल अलायल होता है तो अलायल हैलोजन के साथ जाएगा और इस तरीके से यह हमारे पास यहां कंपाउंड मिल पाएंगे फॉर्म होंके तो आपने लिमिटेट एचसी एल में यह दो कंडिशन ध्यान दखनी है और इसके अकॉर्डिंगली आपने प्रोड़क्ट पिडिक्ट करना है मेकैनिजम के बारे में क्वेश्चन पूछें कार्बकेटाइन क के बार में पूछें इस वीडियो को बार बार चला के देखेगा और जो जो पॉइंट आपको बताएं हैं उन सभी पॉइंट्स को आपने अच्छे से ध्यान रखना है शौर्ट बनाने और लास्ट आता है इसमें एक्सेस और एक्सेस के अंदर दी जाती है चाहें पूलर ह हो या ना हो आपको जवाब हमेशा एक जैसा ही रहेगा तो देखिए एक्सेस के अंदर क्या करना है पहली एक बार पहला है कोई भी अलकायल ग्रूप क्लोरीन के साथ बाहर निकालने ऐसे हाइड्रोजेन इधर और इस तरीके से अलकोहल बनेगा क्योंकि एक्सेस में है यह दुमारा से इस अलकोहल के साथ ब्रूप करेगा और यहां से ओवेच बाहर और इस तरीके से ये हमारे पास अलकायल है तो लिमिटेड में रियक्शन होगी एक बार एक्सेस में होगी दो बार और आप इस रियक्शन को लियरेक्ट एक बाहार ये धर ये धर और इस तरीके से यही प्रड़क्ट आपको यहां पर निल प्राएंगे तो ऐसे बच्चों इस रियक्शन को इस प्रोसीजर को बहुत ध्यान से बहुत गौर से और बहुत दिल लगा के समझेगा आप डेफिनेट्ली इसमें से सक्सेस्फुल रहेंगे ये बहुत दो बगडों निल लगा के दोग् कि भंगे चोंगे लगा है थो, आपको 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 ये बहुत जा है।